Hello everyone, welcome to the channel M S Study for C B S E pattern. In this video we will discuss chapter five lines and angles exercise five point one and question number six. Class seven है ये। तो question number six देखिए क्या है आपका। In the given figure, ये जो फिगर आपको यहाँ पे गिवन है इसमें आपका angle one and angle two are supplementary angles, means the sum of angle one and angle two is equals to one hundred eighty degree. Now if angle one is decreased, अगर आपका एंगल वन डिक्रीज होता है, what changes should take place in angle two so that both the angles still remain supplementary. बोला अगर एंगल वन डिक्रीज हो रहा है तो एंगल टू में कौन से चेंजेस आएंगे जिसकी वजह से वो आपके एंगल अभी भी सप्लीमेंट्री रहें। तो इसमें हमें क्या दिया हुआ है देखिए, angle one plus angle two is equals to one hundred eighty degree, ये आपको गिवन है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि ये सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं, ओके। और अब आपको क्या बताना है कि आपका angle one is decreased, angle one आपका डिक्रीज हुआ है, बट इसमें आपको ये नहीं बताया कि कितना डिक्रीज हुआ है। तो हम सपोज कर लेते हैं let it is decreased by fifteen percent, okay. हम इसको फिफ्टीन परसेंट लेट कर लेते हैं। तो आपकी इक्वेशन जो है वो क्या बनेगी, तो यहाँ पे आपका एंगल वन है उसमें से हम माइनस कर देते हैं फिफ्टीन डिग्री, ठीक है, प्लस यहाँ पर आपका आ जाएगा एंगल टू न्यू, जो आपका अब न्यू एंगल बनेगा, is equals to one hundred eighty degree. अब सपोज कीजिए आपको ये इक्वेशन यहाँ पर क्या करना है, एज it is रखनी है, मीन्स अभी भी आपका इन दोनों का एंगल का एडिशन वन हंड्रेड एटी डिग्री होना चाहिए। तो अगर आपका एंगल वन फिफ्टीन डिग्री से डिक्रीज हुआ है तो आपका एंगल टू क्या होगा, फिफ्टीन डिग्री से इंक्रीज होगा, क्योंकि हमें यहाँ पर चेंजेस नहीं चाहिए, हमें अभी भी वन एटी डिग्री ही चाहिए। हम क्या लिखेंगे, angle two should increase by fifteen degree. ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का सॉल्यूशन। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.